हेलो स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव, मैं आज आपके लिए Math के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूं जो एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, प्रत्येक चौदह सेमी लंबी भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो समबाहु त्रिभुज के समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है, फॉर्मूला होता है रूट तीन बटा चार इंटू भुजा स्क्वायर। तो रूट तीन बटा चार इंटू भुजा कितनी है, चौदह इंटू चौदह, तो ये चार से चला जाएगा सात सात, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा उनचास रूट तीन, उनचास रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे देखिए स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त्य सात और लघुत्तम समापवर्त्य चार सौ चौंतीस, यदि उनमें से एक संख्या चौदह तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो एक फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर L C M into H C F. तो हो जाएगा पहली संख्या कितनी दे रखी है अपन को, सात, दूसरी संख्या निकालना है उसको अक्ष मान लेते हैं, एलसीएम हो जाएगा चार सौ चौंतीस इंटू एच सी एफ कितना हो जाएगा सात, एच सी एफ हो जाएगा सात। पहली संख्या चौदह है, चौदह अपन यहाँ पे चौदह लिखना है, पहली संख्या, पहली संख्या चौदह, तो ये चला जाएगा सात से दो बार, अक्ष बराबर चार सौ चौंतीस बटा दो, ये हो जाएगा दो सौ सत्रह। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन स्टूडेंट्स, एक दुकानदार किसी पुस्तक को चौदह प्रतिशत की हानि पे बेचता है। कितने प्रतिशत की हानि पे, चौदह प्रतिशत की हानि पे, चौदह प्रतिशत की। यदि वह विक्रय मूल्य में सौ की वृद्धि होती है तो लाभ दस होता है, तो चौदह प्रतिशत की हानि पे। अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस सौ प्रतिशत है, चौदह प्रतिशत हानि मतलब छियासी प्रतिशत में बेच रहा है, यदि वह उसे छह सौ रुपये अधिक में बेचता है, छह प्रतिशत का लाभ होता है। छह प्रतिशत का लाभ मतलब एक सौ छह में बेच रहा है, एक सौ छह प्रतिशत में। इन दोनों का अंतर कितना हो गया, बीस प्रतिशत का। रुपए में कितने का अंतर हो गया, सौ का, सौ बटा बीस इंटू सौ, तो सौ से चला जाएगा ये पांच बार, पुस्तक का क्रय मूल्य आ जाएगा पांच सौ रुपया। आगे देखिए स्टूडेंट्स चौथा क्वेश्चन, एक व्यक्ति ने पिचहत्तर हजार की धनराशि साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छह वर्ष के लिए निवेश की, छह वर्ष में होने वाला प्राप्त, तो सात पॉइंट पांच इंटू छह कितना हो जाएगा उसका प्रतिशत, सात छह बयालीस और तीन पैंतालीस प्रतिशत। तो मिश्रधन पिचहत्तर हजार बटा पूरा सौ है। अपन को इसको मिश्रधन निकालना है तो मूलधन प्लस मूलधन प्लस ब्याज 145 हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो, पैंतालीस इंटू पिचहत्तर, एक सौ पैंतालीस इंटू पिचहत्तर, ये हो जाएगा पाँच से पाँच पच्चीस, पाँच से पच्चीस दो, सत्तर और दो बहत्तर, फिर सात से सात पंजे पैंतीस का, सात पंजे पैंतीस का पाँच हासिल की तीन, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस से तीन इकतीस का एक हासिल की तीन, सात एक सात और तीन दस, तो पाँच सात आठ एक लाख आठ हजार सात सौ पचास। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अक्स और वाई एक कार्य को आठ और बारह दिन में, अक्स कितने दिन में आठ, वाई कितने दिन में बारह दिन में, दोनों का लघुत्तम चौबीस, आठ तिया चौबीस, बारह दूना चौबीस। वे वैकल्पिक रूप एक एक दिन छोड़कर कार्य करते हैं। पहले दिन अक्स कार्य करता है, मतलब पहले दिन अक्स कार्य कर रहा है, दूसरे दिन कर रहा है वाई। दो दिन के अंदर कितना काम, पांच काम, दो दिन में पांच काम, तो चौबीस काम पांच का, पांच की स्पीड से कितने दिन में चार, मतलब आठ दिन के अंदर कितना काम हो जाएगा बीस, नौवें दिन करेगा तीन और कर देगा तो तेईस काम हो जाएगा, तो नौ, नौ सही कितना काम बचा एक, कौन करेगा वाई, तो साढ़े नौ दिन में। आगे देखिए छठवां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, एक व्यक्ति तीन घंटे में अस्सी किमी की यात्रा तय करता है। तीन घंटे में कितने किमी की यात्रा तय करता है, अस्सी किमी की। तो कुल दूरी बटा कुल समय अस्सी प्लस अक्स बटा, आगे में दो घंटे की यात्रा करता है, यदि उसकी पूरी यात्रा की औसत चाल, तो कुल दूरी और कुल समय हो जाएगा तीन और दो पांच घंटा बराबर औसत चाल कितनी है तीस की, तो ये हो जाएगा अस्सी प्लस तीस अक्स से बराबर एक सौ पचास माइनस अस्सी अक्स से बराबर सत्तर किमी। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अरुणा की एक छोटी बहन है जिसकी आयु अरुणा से आठ वर्ष कम है। यदि अरुणा की बहन की आयु अठारह वर्ष है तो अरुणा की आयु ज्ञात कीजिए। कितनी कम है, आठ वर्ष कम है, तो अठारह प्लस आठ बराबर छब्बीस वर्ष है अरुणा की आयु, अरुणा। आगे देखिए स्टूडेंट्स नौ आठवां क्वेश्चन, यदि टू अक्स टू अक्स दो की घात अक्स दो की घात एक्स इंटू चार की घात बारह इंटू आठ की घात तीन बराबर सोलह की घात ग्यारह। तो ये हो जाएगी दो की घात एक्स इंटू ये हो जाएगी चार की घात दो की घात चौबीस इंटू ये हो जाएगी दो की घात तीन तीन नौ बराबर चार, तो दो की घात चार इंटू ग्यारह तो दो की घात चौवालीस। तो बेस समान है तो घातें बराबर हो जाएगी, घातें बराबर हो जाएगी एक्स प्लस चौबीस प्लस नौ बराबर चौवालीस, एक्स बराबर चौवालीस माइनस एक्स बराबर चौवालीस माइनस तैंतीस, एक्स बराबर ग्यारह। आगे देखिए स्टूडेंट्स नौवा क्वेश्चन, एक्स बट एक्स बटा वाई बराबर तीन बटा दो, तो एक्स का मान आ जाएगा तीन, तो तीन की घात दो तो तीन तिया नौ प्लस दो दूनी चार, तीन तिया नौ माइनस चार, तो ये हो जाएगा नौ और चार तेरह बटा पाँच। आगे देखिए स्टूडेंट्स, शांति और कीर्ति की वर्तमान आयु सात अनुपात तीन है, पांच वर्ष बाद शांति की आयु चालीस वर्ष होगी। तो वर्तमान आयु कितनी है शांति और कीर्ति की वर्तमान आयु कितनी है सात अनुपात तीन, पांच वर्ष बाद कितनी हो जाएगी चालीस माइनस पांच, तो अभी कितनी है शांति की पैंतीस वर्ष, अनुपात में कितना है सात, तो एक अनुपात तो ये हो जाएगा पैंतीस वर्ष, ये हो जाएगा पंद्रह वर्ष, एक अनुपात बराबर पांच आया तो। तो पांच वर्ष बाद कीर्ति की आयु कितनी हो जाएगी, तो पांच वर्ष कीर्ति में पंद्रह है अभी, पांच और जोड़ते हैं बीस वर्ष। धन्यवाद स्टूडेंट्स, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा।